So hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग देखेंगे एक ETF की Regular Income Strategy। आपने सुना होगा कि ETF से रेगुलरली पैसा कमा सकते हैं, लेकिन अब मुझे कोई ऐसा वीडियो मिला नहीं कि जिसमें थोड़ा रिस्क कम हो और अच्छा रिटर्न्स भी हो। ऐसा वीडियो मुझे कहीं नहीं मिला। मैंने मैं, मैंने भी काफ़ी रिसर्च किया है इसमें, तो मुझे कहीं मिला नहीं। तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप ये कर सकते हो और एक Excel sheet भी आपको दूंगा, आपको बताऊंगा। पहले तो मैं आपको कुछ चीज़ बता दूं, ये देखो बिल्कुल रिस्क फ्री स्ट्रेटेजी होगी, ठीक है। इसमें रिस्क एकदम नहीं के बराबर होगा। अब देखो मार्केट में काम कर रहे हो तो थोड़ा तो रिस्क लेना पड़ेगा ना, क्योंकि आपको चाहिए पैसा, ठीक है। अब थोड़ा तो रिस्क लेना पड़ेगा उसके लिए। अब लेकिन वही है कि रिस्क कितना है, ठीक है, रिस्क कितना है, तो रिस्क इसमें ना के बराबर है, ठीक है। लेकिन आपको पहले समझना पड़ेगा कि ETF होता क्या है। मैं डायरेक्टली वीडियो ऑन चालू कर सकता था, बट मेरे को पता नहीं कि आपको पता है कि ETF और म्यूचुअल फंड में क्या डिफरेंस है, ETF को किस तरीके से कर सकते हैं। तो मैं पहले आपको वो बता दूं थोड़ा सा। तो देखो, ETFs और म्यूचुअल फंड्स एक सेम तरह का असेट होता है, असेट क्लास होता है जिसमें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अब मेन डिफरेंस क्या होता है, देखो पहले मैं आपको म्यूचुअल फंड समझाता हूँ। म्यूचुअल फंड आप लोगों ने सुना होगा काफ़ी बार। देखो ये लोग हैं, ये इतने सारे लोग हैं, सबके पास कुछ पैसा है, 500 मान लो या टेन टेन थाउजेंड मान लो, कुछ भी मान लो, सब कुछ पैसा जमा करते हैं मार्केट में, और वो एक पूल ऑफ मनी जमा होके एक फंड मैनेजर के पास चला जाता है, ठीक है। ये हो गया आपका फंड मैनेजर। ये फंड मैनेजर क्या करता है, ये पैसा आपका मार्केट में डालता है, ठीक है, ये पैसा आपका मार्केट में डालता है। तो ये हो गया आपका म्यूचुअल फंड, ठीक है। म्यूचुअल फंड इस तरीके से काम करती है, बहुत पुल ऑफ मनी रहता है, बहुत लोग पुल बना के एक पैसा डालते हैं, फंड मैनेजर को देते हैं, बेसिकली एक कंपनी में डालते हैं। कंपनी में डालने का मतलब अब एएमसी में डालते हैं, वो क्या में डालते हैं, एएमसी में, असेट मैनेजमेंट कंपनी। अब एएमसी कौन कौन सी होती है, एचडीएफसी एएमसी होती है, आईसीआईसीआई होती है, एसबीआई होती है, तो काफ़ी सारी एएमसी होती है। तो एएमसीज, एएमसीज हायर करती है फंड मैनेजर को, और फंड मैनेजर इस पैसे को अपने एक्सपर्टीज से डालते हैं मार्केट में, ठीक है। अब ये फंड मैनेजर बहुत पढ़ा लिखा होता है, I M A B C मान लो, तो अच्छे अच्छे कॉलेज का होता है ये फंड मैनेजर। तो ये डालता है मार्केट में पैसा अपने एक्सपर्टीज के थ्रू। और ये म्यूचुअल फंड्स क्या करता है, देखो म्यूचुअल फंड्स का मेन काम क्या है, ये आपको जनरेट करके देता है अल्फा, ठीक है। म्यूचुअल फंड आपको जनरेट करके देता है अल्फा। अल्फा मतलब, अल्फा मतलब आपका अगर कोई बेंचमार्क है, ठीक है, आपका अगर कोई बेंचमार्क है, बेंचमार्क हो गया आपका, जैसे मान लो कि nifty 50 को बेंचमार्क लोग ले रहे हैं, तो nifty फिफ्टी अगर nifty फिफ्टी अगर ट्वेल्व परसेंट रिटर्न दे रही है तो अल्फा का मतलब कि अगर मान लो कि आपका म्यूचुअल फंड्स, देखो nifty फिफ्टी अगर ट्वेल्व परसेंट रिटर्न दी है और आपका म्यूचुअल फंड्स अगर थर्टीन परसेंट रिटर्न दे रहा है तो आपका अल्फा हो गया वन परसेंट, ठीक है, ये आपका अल्फा हो गया वन परसेंट। तो लोग म्यूचुअल फंड में क्यों इन्वेस्ट करते हैं? म्यूचुअल फंड में लोग इसलिए इन्वेस्ट करते हैं ताकि उनको अल्फा मिले, मतलब बेंचमार्क से ज़्यादा मिले। अब देखो नॉर्मल nifty फिफ्टी अगर इतना दे रही है तो आप म्यूचुअल फंड में क्यों इन्वेस्ट करोगे? इसका इंडेक्स फंड में ही डायरेक्ट इन्वेस्ट कर दो। म्यूचुअल फंड में भी काफ़ी सारी कैटेगरी होती है, ठीक है, इंडेक्स फंड होता है, डेट फंड्स होता है, हाइब्रिड फंड्स होता है जिसमें डेट डेट और इक्विटी दोनों आता है। लेकिन आप अब सोचो, और म्यूचुअल फंड में एक और कैटेगरी होती है एक्टिव म्यूचुअल फंड्स और पैसिव म्यूचुअल फंड्स, ठीक है। म्यूचुअल फंड्स में एक और कैटेगरी होती है एक्टिव म्यूचुअल फंड्स और passive mutual funds. Active mutual funds में आपका एक्टिवली ट्रेड होता है, यहाँ पे फंड मैनेजर बहुत एक्टिवली काम करता है, ये वाला फंड्स आपका काम करता है अल्फा जनरेट करने का, ठीक है। और पैसिवली म्यूचुअल फंड्स का मतलब क्या होता है? ये बेसिकली होता है जो इंडेक्स के बेसिस पे चले, ठीक है। पैसिवली म्यूचुअल फंड्स क्या होता है? जो इंडेक्स के बेसिस पे चले, मतलब जैसे जैसे इंडेक्स चलेगा वैसे वैसे आपका पैसिवली म्यूचुअल फंड चलेगा। यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो बहुत कम होता है। अब एक्सपेंस रेशियो क्या होता है? एक्सपेंस रेशियो वो होता है जो फंड्स आप जैसे इन्वेस्टमेंट करते हो, कैसे अपना ब्रोकरेज लगता है, ट्रेडिंग करते हो तो ब्रोकरेज लगता है ना, कुछ कुछ चीज़ें लगती हैं, टैक्स टैक्सेस वगैरह, कुछ चार्जेस लगता है, तो वो इंडेक्स फंड का जो एक्सपेंस रेशियो वही होता है। एक्सपेंस एक्सपेंस रेशियो में क्या होता है, इसमें आपका कुछ चार्जेस लगता है जीरो पॉइंट समथिंग, तो ये इंडेक्स फंड में काफ़ी कम होता है और इसमें ये वाला एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा होता है। क्यों? देखो, कोई आपका फंड अगर एक्टिवली मैनेज कर रहा है, वो आपको क्या जनरेट करके दे रहा है? अल्फा। वो आपको अल्फा जनरेट कर रहा है, तो यार वो मार्केट से ज़्यादा मेहनत कर रहा है ना। मार्केट दी है ट्वेल्व परसेंट, वो जनरेट कर रहा है आपका वन परसेंट एक्स्ट्रा, मतलब थर्टीन परसेंट। अब वो थर्टीन परसेंट जनरेट कर रहा है तो वो कुछ चार्जेस करेगा ना, उसका जो एक्सपर्टीज है उसका चार्जेस करेगा, तो वो आपका एक्सपेंस रेशियो होता है। हम लोग जो एक्सपेंस रेशियो देते हैं जो एक्टिवली म्यूचुअल फंड में ज़्यादा होता है, वो एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा इसलिए होता है क्योंकि वो थोड़ा सा एक्सपेंस जो हम देते हैं पैसा एक्स्ट्रा, वो जाता है फंड मैनेजर की सैलरी को, ठीक है। तो वो फंड मैनेजर की सैलरी को चला जाता है, इसलिए इसका एक्सपेंस रेशियो थोड़ा ज़्यादा होता है और इसका एक्सपेंस रेशियो थोड़ा कम होता है। अब आपने काफ़ी बार सुना होगा वॉरेन बफे जो बहुत बड़े इन्वेस्टर हैं, वो काफ़ी बार कहें कि जो इंडेक्स का म्यूचुअल फंड है, या इंडेक्स की ही बात करो, जो इंडेक्स है हमारा वो लॉन्ग टर्म में किसी भी म्यूचुअल फंड्स की स्कीम या कोई भी फंड्स को बीट कर सकता है, ठीक है। किसी भी म्यूचुअल फंड्स की स्कीम या उसको बीट कर सकता है हमारा इंडेक्स लॉन्ग टर्म में।
ठीक है। इंडेक्स, क्योंकि देखो इंडेक्स में बेसिकली होता क्या है, इसमें तो आपका म्यूचुअल फंड है आपका, तो म्यूचुअल फंड में आपका कंपनी जो है अंदर जो इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहा है वो म्यूचुअल फंड, वो कौन चूज कर रहा है, वो चूज कर रहा है फंड मैनेजर, ठीक है। तो रिटर्न में भी कभी बढ़ सकता है बट घट भी सकता है, क्योंकि इसकी एक्सपर्टीज में भी तो कभी प्रॉब्लम आ सकती है ना। बट देखो इंडेक्स में क्या होता है, इंडेक्स में कौन सी कंपनी रहेगी और कौन सी नहीं रहेगी ये आपका डिसाइड करती है गवर्नमेंट, ठीक है। ये आपका डिसाइड करती है गवर्नमेंट किस कंपनी को इंडेक्स, nifty 50 का बात करें, कौन सी कंपनी को इंडेक्स में रखना है और कौन सी कंपनी को इंडेक्स में नहीं रखना, वो डिसाइड करेगी आपका गवर्नमेंट, राइट। तो चलो अब ये बेसिकली हो गया, इतना समझा समझा दिया मैंने आपको। अब डायरेक्टली इस चीज़ में आते हैं कि इसमें मेन डिफरेंस क्या होता है, आप समझ लिए ई टी, इस ई टी एफ में और इसमें। अब थोड़ा सा पॉइंट्स देख लेते हैं फटाफट। अब देखो ये रहा ई टी एफ और ये रहा म्यूचुअल फंड। यहाँ पे ये ट्रेड होता है स्टॉक मार्केट में। आपके पास अगर ज़ेरोधा का अकाउंट है, अपस्टॉक का अकाउंट है, फायर्स का अकाउंट है, तो आप ई टी एफ को डायरेक्टली ट्रेड कर सकते हो। ये एक स्टॉक के जैसा होता है, ठीक है। जैसे जैसे स्टॉक मूव करेगी आपका ई टी एफ भी उसी तरीके से मूव करेगा। जैसे अगर nifty 50 का चार्ट है ये, ठीक है, ये nifty 50 का चार्ट है, तो आपका ई टी एफ का चार्ट भी यही होगा, सेम चार्ट होगा। ये इंडेक्स का चार्ट हो गया, मान लो ये इंडेक्स का चार्ट हो गया, तो ये आपका हो गया ई टी एफ का चार्ट। मतलब ई टी एफ भी वैसे ही ट्रेड करेगा जैसे आप स्टॉक स्टॉक को ट्रेड करते हो। जैसे रिलायंस जैसे स्टॉक है तो उसी तरह से आपका ई टी एफ भी ट्रेड करेगा। इसका भी एक प्राइस होगा मार्केट में, ओपन होगा 915 मतलब, और क्लोज होगा 330, बिल्कुल सेम होगा, जैसा स्टॉक होता है वैसे ई टी एफ हो जाएगा। अब म्यूचुअल फंड्स, म्यूचुअल फंड देखो आपको एक कंपनी में जाके लेना पड़ेगा। जैसे H D F C A M C के एग्जांपल ले लें, ए एम सी का फुल फॉर्म होता है असेट मैनेजमेंट कंपनी। अब एच डी एफ सी का ए एम सी लें, इनके काफ़ी सारे फंड होंगे, ठीक है, इनके काफ़ी सारे फंड होंगे, इक्विटी होंगे, हाइब्रिड होंगे, हाइब्रिड मतलब इक्विटी और डेट का कॉम्बिनेशन, डेट फंड होंगे, थीमेटिक होंगे, थीमेटिक मतलब सेक्टोरल फंड, ठीक है, जो टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट कर रहा है, आईटी में इन्वेस्ट कर रहा है, या किसी में थीमेटिक होता है, वो किसी सेक्टर में पर्टिकुलरली इन्वेस्ट कर रहा है, ये होता है। फिर E L S S fund आ गया, फिर काफ़ी सारे फंड होते हैं। अब मैं नाम से तो उतना नहीं याद है मुझे क्योंकि उतना काम के होते भी नहीं। एक गिल्ट्स फंड होते हैं जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी होते हैं, फिर गोल्ड का इंडेक्स का फंड होता है, गोल्ड फंड होता है। तो ये देखो ये सारे काफ़ी फंड हो गए। तो ये क्या होता है कि म्यूचुअल फंड्स में आपको जो प्राइस मिलता है ना, वो डे एंड का प्राइस मिलता है। मेन डिफरेंस मैं आपको चलो एक बार बता देता हूँ। अब जल्दी से इस टॉपिक को कवर अप करते हैं और मेन अपने ईटीएफ की स्ट्रेटेजी पे चलते हैं। मैं आपको अब इसको रैप अप करता हूँ फटाफट। तो देखो ईटीएफ होता है, ये स्टॉक के जैसा ट्रेड होगा, ये स्टॉक के जैसा ट्रेड नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट डिफरेंस, नेक्स्ट डिफरेंस क्या होता है, इंडेक्स का चार्ट अगर इस तरह से है तो ईटीएफ का चार्ट भी इस तरीके से होगा, लेकिन म्यूचुअल फंड का वैसा कोई चार्ट नहीं होता। म्यूचुअल फंड अगर देखो मार्केट अगर, चलो अब थोड़ा सा चार्ट पे ही समझ लेते हैं, ठीक है।
देखो ये nifty 50 का चार्ट है, इस साइड है nifty 50 का चार्ट और इस साइड है अपना ईटीएफ का चार्ट, nifty ईटीएफ का चार्ट, ठीक है। निपॉन इंडिया बीज, ये निपॉन का होता है तो इसलिए इसका नाम निपॉन है। तो nifty बीस काफ़ी वॉल्यूम रहता है। देखो ईटीएफ में आपको एक चीज़ देखना पड़ेगा कि वॉल्यूम आपको बहुत ज़्यादा चाहिए, तो ये वाला ईटीएफ बहुत वॉल्यूम ज़्यादा रहता है, तो ये सही है। अब देखो यहाँ पे से आपको क्या दिख रहा है, nifty इस तरीके से भाग रही है, राइट। अब देखो ईटीएफ भी इसी तरीके से भाग रही है, बिल्कुल सेम होता है। परसेंटेज में मेजर करोगे ना तो आपको परसेंटेज भी सेम मिलेगा, बहुत कम एरर रहता है, बहुत कम एरर, मतलब उतने एरर से फर्क भी नहीं पड़ता, तो बिल्कुल सेम रहता है। अब देखो ये तो आप समझ गए, जैसे इंडेक्स भागेगी या कोई भी असेट भागेगी अंडरलाइन, वैसे ही उसका ईटीएफ भागेगी, राइट। अब देखो आपको एक चीज़ पता चलने, अब म्यूचुअल फंड्स कैसे भागेगी। अब देखो मैं डिफरेंस बता देता हूँ आपको कि क्या डिफरेंस होता है। अब यहाँ पे से आप समझ जाओगे कि मेन डिफरेंस क्या है दोनों में। अगर मान लो आप मान लो एक डेट मान लो, जैसे ये वाला डेट, ठीक है, 26 मान लो, ठीक है, 26। अब 26 से एक डेट ले लो आप 27 तक, 26 से चलो 27 कहाँ आ गया, 27, ये यहाँ आया 27, ठीक है। अब यहाँ पे भी मार्क कर लेते हैं ये चीज़, 26 कहाँ, 26, 26, 26 आ गया, 26 से 27। अब देखो क्या है, अगर आप ईटीएफ बाई करते हो, इंडेक्स कहाँ से कहाँ चली गई, यहाँ से यहाँ। अगर आप ईटीएफ बाई करते हो तो आप देखो इंडेक्स अगर आपका प्लान है यहाँ पे बाई करने का, तो ईटीएफ भी आप यहीं पे बाई करोगे, ठीक है। अब यहाँ पे बाई किए तो आपको क्या मोमेंटम मिल गया, ये वाला मोमेंटम मिल गया। सेम डे में अगर बात करें, अगर सेम डे इसको 26 से 26 ही कर दो, देखो देखो ये मार्केट ओपन है और मार्केट क्लोज है, ठीक है, समझ रहे हो। यहाँ पे मार्केट ओपन हुई 26 को और 26 को मार्केट यहाँ पे क्लोज हुई। अब इसको भी सेम चीज़ कर दो, देखो अब आप समझ जाओगे कि क्या डिफरेंस होता है बेसिकली ईटीएफ में और म्यूचुअल फंड में। ये आ गया, देखो 26 का ये मूवमेंट है, 26 का ये मूवमेंट है। मान लो आप सोच रहे हो ऐसा कि आपको आज इन्वेस्टमेंट करना है, तो आप सोचोगे कि ईटीएफ के थ्रू करूँ या म्यूचुअल फंड के थ्रू करूँ, तो आप सोचोगे कि चलो पहले दोनों में देख लेते हैं, चलो दोनों में देख लेते हैं कि क्या क्या फायदा होता है ईटीएफ में और म्यूचुअल फंड में। देखो इंडेक्स कहाँ से कहाँ गई, यहाँ से कहाँ यहाँ गई इंडेक्स सेम डे। अब ईटीएफ कहाँ से कहाँ गई, यहाँ पे यहाँ। अब देखो मान लो कि आप सुबह में ही बाइंग करते हो, अगर आपको लगता है कि नहीं यहाँ पे मेरा बाइंग बनता है, आप देखो यहाँ पे एक बुलिश हरामी बन रहा है, ठीक है, एक बुलिश हरामी बन रहा है, आप यहाँ के बेसिस पे बाई करना चाहते हो तो आप ईटीएफ बाई करो। आप और ईटीएफ बाई करोगे, यहाँ से यहाँ मूवमेंट आपको कैप्चर हो गया। लेकिन अब ईटीएफ तो स्टॉक के जैसा ट्रेड होता है, तो ये मूवमेंट आप कैप्चर कर पाओगे, लेकिन म्यूचुअल फंड में, अब म्यूचुअल फंड की बात करें तो म्यूचुअल फंड में आप ये मूवमेंट कैप्चर नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड में इस टाइम पे भी बाई करते हो, सेम टाइम पे बाई करते हो, दस बजे ही म्यूचुअल फंड बाई कर लेते हो और दस बजे ईटीएफ भी बाई करते हो, तो दस बजे का आपका ईटीएफ वाला बॉट जो आप ईटीएफ बाई किए हो वो ये मूवमेंट कैप्चर कर देगा, लेकिन म्यूचुअल फंड नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि म्यूचुअल फंड जो आपका प्राइस लेता है ना, वो डे एंड का प्राइस लेता है, ठीक है। अब देखो डे एंड का अगर म्यूचुअल फंड प्राइस लेगा, म्यूचुअल फंड आपका कौन सा प्राइस ले लेगा? डे एंड का प्राइस, ठीक है। म्यूचुअल फंड आपका डे एंड का प्राइस ले लेगा। अगर, अगर आप नीचे भी, अगर सुबह भी बाई किए हो, अगर इस कैंडल पे भी आप बाई करोगे म्यूचुअल फंड, जैसे कैंडल क्या म्यूचुअल फंड अगर आप सुबह बाई किए दस बजे, तो भी आपको ये डे एंड का ही प्राइस मिलेगा। तो आप प्रॉफिटेबल रहे नहीं प्रॉफिटेबल रहे, क्योंकि आपका प्राइस ये आ गया। चाहे आप यहाँ बाई करो, यहाँ बाई करो, यहाँ बाई करो, यहाँ बाई करो, आपका प्राइस मिलेगा डे एंड का, जो भी क्लोजिंग प्राइस है। लेकिन ईटीएफ, ईटीएफ में ऐसा नहीं है। क्यों? ईटीएफ अब स्टॉक के जैसा ट्रेड होता है। अब स्टॉक को जहां मान लो कि स्टॉक को यहाँ खरीदोगे तो स्टॉक को यहाँ खरीदोगे तो यार तो ऊपर अगर जाएगा तो प्रॉफिट तो होगा ना। ऐसा थोड़ी होगा कि स्टॉक को यहाँ खरीदोगे तो स्टॉक का प्राइस यहाँ आ जाएगा, ऐसा तो होता नहीं है। आप लोग तो जानते हो स्टॉक मार्केट तो ट्रेड करते ही होगे। तो यही मेन डिफरेंस होता है। अगर ईटीएफ अगर आप यहाँ बाई करते हो तो आपको अगर मार्केट ऊपर जाती है तो आपको ये मूवमेंट सेम डे मिल जाएगा, राइट। ये मूवमेंट आपको सेम डे मिल जाएगा। बट अगर म्यूचुअल फंड्स बाई करते हो तो आपको डे एंड का प्राइस मिलेगा, ये आपको डे एंड का प्राइस मिलेगा, तो आपको कोई प्रॉफिट नहीं दिखेगा उस दिन। अगर मार्केट नेक्स्ट डे ऊपर निकलती है तो आपको प्रॉफिट दिखेगा, अगर नेक्स्ट डे नीचे निकलती है तो आपको लॉस दिखेगा। लेकिन अगर आप ईटीएफ में ट्रेड करते हो, यहाँ पे बाई किए हो, नेक्स्ट डे अगर मार्केट ऊपर निकलती है तब तो आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा, क्योंकि आप सेम डे ये भी कवर कर चुके हो। और अगर सेम डे गिरती है मार्केट तो यहाँ पे भी आप प्रॉफिट में ही रहोगे। क्यों? क्योंकि आपका बाइंग प्राइस तो ये है, समझ रहे हो। तो मेन डिफरेंस यही है, ईटीएफ को स्टॉक के जैसा ट्रेड कर सकते हो और वो जो प्राइस पे बाई करोगे वही प्राइस आपका कंसिडर करेगा। लेकिन म्यूचुअल फंड, म्यूचुअल फंड हमेशा आपका डे एंड का प्राइस जो होता है वो कंसिडर करता है, ठीक है। डे एंड का प्राइस म्यूचुअल फंड कंसिडर करेगा। अब हम लोग ईटीएफ की स्ट्रेटेजी समझ लेते हैं फटाफट। वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, मैं इस लंबा करना नहीं चाह रहा, बट आपको समझाना बहुत जरूरी था ये चीज़, क्योंकि अगर ईटीएफ समझोगे नहीं कैसे होता है तो फिर क्या ट्रेड करोगे और क्या स्ट्रेटेजी यूज करोगे। अब देखो अगर यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे एक धन का प्लेटफॉर्म है, ये आप लोग को बताता है कि कौन कौन सा ईटीएफ है मार्केट में, ठीक है। देखो बैंकिंग का ईटीएफ हो गया, nifty का ईटीएफ हो गया, टेक्नोलॉजी थीमेटिक ईटीएफ हो गया। तो मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से होगा, राइट। तो अब हम लोग चलते हैं अपने Excel sheet पर डायरेक्ट। मैं दिखाता हूँ आपको कि Excel sheet क्या करेगी और किस तरीके से Excel sheet काम करती है। तो ये Excel sheet आपको मिल जाएगी, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। देखो ये है bank nifty का Excel sheet और ये है nifty 50 का। आपको क्या चेंज करना है मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पे आपको ईटीएफ नेम है, कौन सा ईटीएफ है, ठीक है। अब मैंने बैंक बीस पे बनाया है और nifty बीस पे बनाया है। अब इंडेक्स कौन सा हो गया बैंक बीस का, bank nifty, और nifty बीस का nifty 50। अब ईटीएफ तो काफ़ी सारी होंगी, ये तो निपॉन वाली मैंने ले ली, निपॉन निपॉन। क्यों क्यों? क्योंकि इसमें वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है। अगर आप बाइंग करते हो तो भी इशू नहीं आएगा, सेलिंग करते हो तो भी इशू नहीं आएगा। दूसरी बात, एक पहली बात तो वॉल्यूम अच्छा खासा है, ठीक है। दूसरी बात ट्रैकिंग एरर जो होता है ना, जो एरर होता है कि nifty इतना परसेंट मूव की तो ये कितना परसेंट मूव करना चाहिए, इसमें एरर कम है, ये बहुत ज़रूरी होता है। ये दोनों चीज़ हमेशा ईटीएफ में कंसिडर करके ही चलना, वॉल्यूम हमेशा होना चाहिए और ट्रैकिंग एरर कम होना चाहिए। तो ये दोनों चीज़ इसमें है, वॉल्यूम भी इसमें ज़्यादा है दोनों में और ट्रैकिंग एरर भी कम है, तो वॉल्यूम आपको रहेगा ज़्यादा तो आप बाई सेल बहुत ईजिली कर सकते हो। अब आपको देखो चेंज क्या क्या करना है इस चीज़ में, आपको चेंज क्या करना है, चेंज बस आपको ये करना है, last traded price, last traded price ये है क्या, ईटीएफ नेम है, एलटीपी मतलब लास्ट ट्रेडेड प्राइस, हाई मतलब कितना हाई मारा इस ईटीएफ ने, ठीक है। उसके बाद आपको, आपको देखो काम किस किस चीज़ से है, इस चीज़ से काम है आपको, ठीक है। बाइंग यूनिट इस चीज़ से काम है, कितना यूनिट आपको ईटीएफ का खरीदना है, ईटीएफ मतलब नंबर, यूनिट हो गया मतलब नंबर ऑफ शेयर समझ लो इसको। जैसे रिलायंस का कैसे होता है पाँच शेयर दस शेयर, एचडीएफसी का दस शेयर पाँच शेयर, तो उसी तरह से नंबर ऑफ यूनिट्स मतलब समझ लो आप नंबर ऑफ शेयर। अब यहाँ पे क्या हो गया, इन्वेस्टमेंट अमाउंट, ये कुछ नहीं है, ये है इतना, मतलब जितना आपका लास्ट ट्रेड प्राइस है कितना यूनिट आपको खरीदना है, तो ये यूनिट और इसको मल्टीप्लाई करोगे, एलटीपी और यूनिट को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट आ जाएगा बेसिकली, ठीक है। इतना पैसा आपको लगाना है मार्केट में। अब देखो मैं बताता हूँ कि यूज़ कैसे करना है इस ईटीएफ को। अब आ जाते हैं nifty के चार्ट पे, ठीक है। देखो ये है अपना nifty का चार्ट, ये है ईटीएफ का चार्ट, ये है nifty का चार्ट, ठीक है। अब देखो आपको क्या लग रहा है कि मार्केट में यहाँ से ना बाइंग आ सकती है, मैंने क्या बोला थोड़ा सा आपको टेक्निकल एनालिसिस चाहिए तो आपको रिटर्न काफ़ी अच्छा मिलेगा, समझ गए। अब थोड़ा सा सपोर्ट रेजिस्टेंस बना लेते हैं, चलो कुछ सपोर्ट रेजिस्टेंस बना लेते हैं, थोड़ा तो थोड़ा देखो सीखना पड़ेगा। अगर आप देखो यहीं पे बाइंग करो, अगर आपको कुछ नहीं आता है तो आप यहाँ पे बाइंग करो, तो यहाँ पे बाइंग करोगे तो मे बी आपका प्रॉफिट थोड़ा डिले हो सकता है, ऐसा नहीं होगा प्रॉफिट नहीं आएगा बट डिले हो सकता है। लेकिन सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बहुत ईजी है बनाना, तो वो मैं आपको चाहता हूँ कि आप सीख लो, ठीक है। अब देखो बनाओ सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बना लो, देखो ये एक सपोर्ट हुआ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक सपोर्ट है, आपको पता चला यहाँ पे एक सपोर्ट है। अब क्या करोगे, आपको क्या लग रहा है कि मार्केट यहाँ से हाई प्रोबेबिलिटी है ऊपर जाए, ऐसा लग रहा है क्योंकि सपोर्ट है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे कहाँ पे प्राइस चल रहा है, ये वाला कौन से दिन पे चल रहा है, ये मतलब पंद्रह मई, पंद्रह मार्च, सॉरी पंद्रह मार्च यहाँ पे आसपास हो गया, इसी प्राइस के आसपास है। अब देखो आपको करना क्या है, ईटीएफ का क्या प्राइस चल रहा है उस समय, यहाँ का एवरेज ले लो, मान लो कि ना ऊपर ना नीचे, तो यहाँ का एवरेज ले लो, क्या चल रहा है 186, ठीक है। मैं हाईलाइट कर दूँ क्योंकि समझ में फिर नहीं आएगा। 186 देखो यहाँ पे मान लो 186.25 में आपको बाइंग करना है, आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगी और आपको 186.25 में बाई करना है, ठीक है। तो 186.25 हो गया आपका बाइंग प्राइस। तो अब यहाँ पे क्या करोगे, यहाँ पे आके लिखो, यहाँ पे एलटीपी क्या चल रहा है, लास्ट ट्रेड प्राइस क्या चल रहा है, 186.25। अब देखना ध्यान से, मैंने जैसे ही टाइप किया, अब देखो यहाँ पे नंबर्स बदल जाएंगे, ठीक है। मैं एंटर दबाता हूँ, नंबर देखो बदलेंगे, देखो बदले, नंबर बदल गया ना। देखो क्या बोल रहा है ये, सजेस्ट क्या कर रहा है आपको, 96 यूनिट बाई कर लो, ठीक है, 96 यूनिट बाई कर लो। अब अब आप 96 यूनिट बाई कर चुके हो। अब देखो मार्केट अगर गिरती है, देखो पहले मैं बता दूं 96 यूनिट बाई करने ऐसे नहीं बोल रहा है, लास्ट ट्रेड प्राइस आपने डाला इतना, ठीक है। अब ये क्या बता रहा है, फॉल, मतलब फॉल कितना है, मार्केट अभी हाई से nifty फिफ्टी जितना हाई लगाई हुई है वहाँ टॉप से, टॉप से वो साढ़े मतलब एक तरह से दस परसेंट नीचे है टॉप से, वो ये चीज़ ये बता रहा है। और आपको क्या सजेस्ट कर रहा है कि आप 96 यूनिट बाई करो, ठीक है, 96 यूनिट बाई करने, और आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट ये वो बता रहा है कि इतना पैसा लगेगा एक लॉट बाई करने में, ठीक है। अब ये बता दिया आपको, अगर मार्केट अब यहाँ से ऊपर जाती है, अब आपका बाइंग प्राइस क्या हो गया, 186.25 हुआ। अब मार्केट यहाँ से ऊपर निकलती है तब तो आपको प्रॉफिट होगा, ठीक है। अब मार्केट यहाँ से ऊपर निकलती है तब तो आपको प्रॉफिट होगा, लेकिन अब प्रॉफिट बहुत ज़्यादा नहीं होगा, क्यों? क्योंकि सत्रह हज़ार रुपये लगा हुआ है। अब दो तीन परसेंट आप कैलकुलेट कर लो कितना होता है, ठीक है। एक परसेंट कितना हो गया इसका, एक परसेंट हो गया इसका वन सेवेंटी एट के आसपास, ठीक है। अगर तीन, तीन परसेंट निकलती है मार्केट ऊपर तो आपको कितना प्रॉफिट होगा वो भी देख लो आप, वन सेवेंटी एट। अब इसमें रिस्क कुछ है ही नहीं, अभी मैं बताता हूँ कैसे। One seventy eight into three, देखो फाइव थर्टी फोर का आपको प्रॉफिट हुआ, ठीक है। अब देखो, अब आ जाओ, अब मार्केट आप बोलोगे यार ऊपर तो नहीं जाएगी, देखो मैंने यहाँ कुछ लिखा है buy only on red days. ऐसा नहीं है कि मार्केट अगर ऊपर निकल गया आप प्रॉफिट में हो फिर भी आप बाई करे, करे पड़े हो, नहीं, ऐसा नहीं करना है। जब मार्केट ऊपर है आप प्रॉफिट में हो तो आपको बाई नहीं करना है। ऐसा नहीं कि प्रॉफिट कम हो रहा है तो फिर से बाई कर लो, मार्केट का वेट करो नीचे आने का, ठीक है, मार्केट का वेट करो नीचे आने का। अगर देखो आपको बड़ा प्रॉफिट चाहिए तो मे बी आपका कैपिटल भी बड़ा होगा, क्योंकि अगर कैपिटल छोटा और बड़ा प्रॉफिट चाहिए तो वो ट्रेडिंग में होता है, ये इतने ईजी स्ट्रैटेजी में नहीं होगा वो चीज़। तो आपके पास अगर कैपिटल बड़ा है तो आप लॉट बढ़ा दो, जैसे ये तो कितना हुआ, ये एक लॉट का साइज हुआ, इसको मल्टीप्लाई बाय टू करो, मतलब, मतलब इसका दो, दो बार बाई करो। ये तो एक लॉट का हो गया 96, इसको 2 से मल्टीप्लाई कर दो तो 96 into two, ninety six into two, ninety six into two कितना हो गया 192। 192 यूनिट्स बोल रहा है ये बाई करना है, तो आपका इन्वेस्टमेंट भी बढ़ जाएगा, सत्रह हज़ार से डायरेक्ट हो जाएगा, अठारह हज़ार से हो जाएगा एट, एट कितना हो गया seventeen thousand eight fifty six into two, आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट भी इतना हो जाएगा। तो तीन परसेंट का प्रॉफिट भी फिर ज़्यादा हो जाएगा, तीन परसेंट का प्रॉफिट कितना हो गया three fifty seven into three, three fifty seven into three, ये आपका एक हज़ार का प्रॉफिट हो गया। जहाँ आपको पाँच सौ का प्रॉफिट हो रहा था वहाँ आपका एक हज़ार का प्रॉफिट हो गया, क्योंकि लॉट आपने बढ़ा दिया, ठीक है ना। अब आ जाओ, अब देखो अगर मार्केट ऊपर गई, अगर मार्केट ऊपर गई तब तो आपको प्रॉफिट हो रहा है, सिंपल सा बात है। अगर मार्केट ऊपर गई, अगर मार्केट ऊपर निकली तब तो आपको प्रॉफिट हो रहा है, बट अब मैंने क्या बोला, अगर मार्केट नीचे गई तो, अगर मार्केट नीचे गई तो, क्योंकि ज़्यादा चांसेस इसी का होना होगा ना मार्केट नीचे चली जाए। अब देखो मार्केट नीचे गई तो क्या, अब मार्केट नीचे गई, मान लो कि आपका ये बाइंग, बाइंग प्राइस है, यहाँ से मार्केट चली गई यहाँ पे, ठीक है, मार्केट यहाँ से चली गई अब यहाँ पे मान लो, ठीक है, कितना परसेंट नीचे आ गई, एक परसेंट नीचे आ गई। अब देखो अगर मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ, अगर आपके पास कैपिटल ज़्यादा है तब आप इसके जितना भी, जैसे एक परसेंट का फॉल है, ठीक है, एक परसेंट का फॉल है, तो आप एक और लॉट बाई कर लो, राइट, एक और लॉट बाई कर लो। अब कैसे बाई करना है पहले देखो मैं बता देता हूँ। एक परसेंट नीचे गई मार्केट, कितना पे चल रही है, one eighty four point three three, कहाँ पे लिखा हुआ है देखो one eighty four point three three, ये आ गया प्राइस। अब देखो आ जाओ यहाँ पे, अब यहाँ पे लिखो one eighty four point three three. अब देखना कैसे यूनिट्स चेंज होता है, वन थ्री थ्री ये लिखा मैंने। देखो पहले ये क्या सजेस्ट कर रहा था नाइन्टी सिक्स बाई करने का, अब देखो क्या सजेस्ट कर रहा है। अब बोल रहा है कि वन हंड्रेड फाइव यूनिट्स बाई करो, अब बोल रहा है वन हंड्रेड फाइव यूनिट्स बाई करो। ये बढ़ा के क्यों बताया? पहले अगर इसने नाइन्टी सिक्स बोला तो अभी वन हंड्रेड फाइव क्यों बोल रहा है ये? तो ये वन हंड्रेड फाइव इसलिए बोल रहा है क्योंकि यहाँ पे एक मल्टीप्लायर लगा है, ठीक है। अब वो मल्टीप्लायर क्या करता है? मल्टीप्लायर ये करता है कि आपका एवरेज को, आपका एवरेज क्या होता है, जैसे आप कोई स्टॉक यहाँ पे बाई किए, ठीक है, फिर यहाँ पे बाई किए, फिर यहाँ पे बाई किए, अगर सेम क्वांटिटी में बाई कर रहे हो तो आपका एवरेज सही नहीं होगा, समझ गए। अगर प्राइस फॉलिंग है, अगर प्राइस गिर रही है इस तरीके से, ठीक है, और आप यहाँ पे बाई किए फिर गिर गई मार्केट, फिर यहाँ पे बाई किए फिर गिर गई मार्केट, फिर यहाँ पे बाई किए फिर गिर गई मार्केट, और अगर आप सेम क्वांटिटी बाई कर रहे हो तो आपका एवरेज प्राइस सही नहीं होगा। लेकिन अगर मार्केट गिरती है, यहाँ पे आप कुछ क्वांटिटी बाई किए, ठीक है, फिर यहाँ गिरी, फिर उससे ज़्यादा क्वांटिटी बाई किए, मान लो कि यहाँ पर सौ क्वांटिटी बाई किए थे तो यहाँ पर आप एक सौ बीस क्वांटिटी बाई कर लिए, ठीक है, फिर गिरी मार्केट, तो यहाँ पर आप एक सौ चालीस क्वांटिटी बाई किए हो, तो आपका एवरेज इस केस में ज़्यादा अच्छा होगा। इस केस में आपका एवरेज सही नहीं होगा, इस केस में आपका एवरेज सही नहीं होगा, इस केस में आपका एवरेज सही होगा। अब इस केस में एवरेज सही होगा तो इसका फ़ायदा क्या? अब आप बोलोगे एवरेज सही करके फ़ायदा क्या? तो ये कॉमन सा बात है ना, अगर एवरेज सही हो रहा है तो आप प्रॉफिट में जल्दी आओगे। इस केस में आप प्रॉफिट में जल्दी आओगे, प्रॉफिट में बहुत जल्दी आ जाओगे। एवरेज आपका सही है तो मान लो कि आपका एवरेज एकदम नीचे हो गया तो थोड़ा सा पॉइंट बढ़ेगा तो आप प्रॉफिट में आ जाओगे। इसमें आपका एवरेज ही खराब हो गया तो आपको काफ़ी वेट करना पड़ेगा। तो ये एवरेज का प्रॉब्लम ये शीट सॉल्व सॉल्व कर देता है हमारा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक मल्टीप्लायर लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे एक मल्टीप्लायर लगा हुआ है, ये आपको यूनिट्स बढ़ा के बताता है। अब देखो एग्जाम्पल और मैं दे दूँ, अगर यहाँ पे क्या है 184 पे मार्केट गया, आप एक सौ बाइंग एक सौ पाँच यूनिट बाई कर लिए। अब अब देखो यहाँ पे मान लो कि अब 180 चली गई मार्केट, मान लो कि मार्केट और गिर गई, 180 आ गई, ठीक है। अब देखो कितना क्वांटिटी बताता है ये, बाइंग यूनिट्स कितना बोलता है आपको, देखो 126 बोल रहा है, ठीक है। आप और डाल दो, मान लो कि 170 डाल दो, ठीक है। ऐसा इतना गिरती नहीं है मार्केट क्योंकि इंडेक्स है, ठीक है, इतना नहीं गिरेगी, बट फिर भी एक सौ, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ। अब 170 डाले, 170 डाले, अब देखो कितना यूनिट्स बाई करे, 126 बोल रहा था, अब देखो कितना 175 बोल रहा है। मतलब आपको इसी तरीके से बाई करना है, अगर गिरती है तो आपको इतना यूनिट बाई करना है। अब मैं एक चीज़ बता देता हूँ, अब तो आप Excel sheet समझ गए, सेम bank nifty में भी अप्लाई होता है, ठीक है। सेम bank nifty में भी आप लास्ट ट्रेडेड प्राइस डालोगे तो आपको बता देगा कि कितना यूनिट बाई करना है, कितना अमाउंट चाहिए। आपको कुछ नहीं करना है, बस जैसे जैसे बोलता है वैसे वैसे कर दो। अब ये अब इंपॉर्टेंट रूल्स मैं बता दूँ कुछ।
ठीक है। देखो अगर आपके पास कैपिटल, क्योंकि देखो ये कैपिटल थोड़ा ज़्यादा लगेगा इसमें, ठीक है, अगर आपके पास कैपिटल ज़्यादा है, ठीक है, तो आप एक परसेंट के फॉल पे काम कर सकते हो। जैसे जैसे एक एक परसेंट फॉल की तो आप वहाँ पे अपना लॉट डाल सकते हो, ठीक है। अब कैपिटल अगर आपके पास कम है, कैपिटल अगर आपके पास कम है तो, तो आप तीन परसेंट के फॉल पे काम करो। अब मैं इसको समझा देता हूँ कि मैंने क्या बोला, ठीक है। देखो अगर आपके पास कैपिटल ज़्यादा है तो अगर इंडेक्स एक परसेंट फॉल करती है तो आप अपना एक परसेंट का जो फॉल के बाद जो प्राइस आई है, जैसे एक परसेंट गिरा तो वो कुछ प्राइस आया होगा ना, ईटीएफ में कुछ प्राइस आया होगा, एक परसेंट अगर फॉल करती है तो कुछ ईटीएफ में जो प्राइस चल रहा है वहाँ पे आप बाइंग कर लो। फिर एक परसेंट गिरती है, वहाँ से एक परसेंट और गिरी, फिर बाइंग कर लो, एक परसेंट और गिरी, फिर बाइंग कर लो। कब? जब कैपिटल आपके पास बड़ा है। ये चीज़ याद रखना, नहीं तो कैपिटल फंसेगा। लॉस मैं नहीं बोल रहा हूँ होगा, कैपिटल फंस जाएगा। अगर कैपिटल ज़्यादा है तो एक एक परसेंट के फॉल पे काम करो। बट अगर कैपिटल आपके पास कम है, क्या कैपिटल आपके पास कम है तो कैपिटल कम है तो तीन तीन परसेंट के फॉल पे काम करो, ठीक है। जैसे nifty है यहाँ पे पंद्रह हज़ार पे, ठीक है, पंद्रह हज़ार पे nifty है। अब यहाँ से एक परसेंट फॉल करती है, यहाँ से एक परसेंट फॉल करती है तो कैपिटल ज़्यादा है तो बाई करो। फिर वहाँ से एक परसेंट और फॉल करती है, फिर बाई करो, वहाँ से एक परसेंट और फॉल करती है, बाई करो। आपका इतना इतना बाइंग नहीं आता गाइज, इंडेक्स है, ठीक है, इंडेक्स है, ऐसा नहीं है कि कोई स्टॉक है और रोज़ गिरते ही जा रही है, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आपको दो बार के बाद प्रॉफिट दिख जाता है, तीन बार के बाद प्रॉफिट दिख जाता है। अगर कैपिटल कम है, ठीक है, कैपिटल कम है तो तीन परसेंट के फॉल पे काम करो। अब यहाँ पे आपका लॉट ही कम लगेगा क्योंकि इतना तीन परसेंट फॉल थोड़ी करेगी यार, ऐसा थोड़ी मजाक थोड़ी चल रहा है। इंडेक्स है ना, nifty फिफ्टी है, मजाक थोड़ी चल रहा है। nifty फिफ्टी में देखो कैसे गिर जाएगी। bank nifty में अगर काम करते हो तो बैंकिंग की कंपनीज है, ठीक है, बैंकिंग में कोई न्यूज़ आ गया। nifty फिफ्टी में सिर्फ बैंकिंग थोड़ी है, रिलायंस है, बैंक है, मतलब बहुत सारी कंपनीज है सेक्टर की। तो अगर तीन परसेंट गिरती है तो आप एक लॉट बाई करो, फिर तीन परसेंट वहाँ से तीन परसेंट गिरती है तो फिर आप एक लॉट बाई करो। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से काम करना है। तो अब आपका लॉस क्या हुआ? लॉस देखो हुआ ही नहीं, क्योंकि हम लोग लॉस इसमें बुक नहीं कर रहे हैं। अब इंडेक्स कोई स्टॉक थोड़ी, आप मेरी बात को समझना, काफ़ी लोग पता नहीं डिसएग्री करेंगे या एग्री करेंगे। मैंने ये स्ट्रेटेजी को दो बार लगाया है। अप्रैल मंथ में मैंने अप्रैल मंथ में मैंने इस स्ट्रेटेजी को दो बार लगाया है, ठीक है, दो बार लगाया और दोनों बार मैं प्रॉफिटेबल हूँ, ठीक है ना, दोनों बार प्रॉफिटेबल है क्योंकि लॉस बुक करता ही नहीं, क्योंकि इस केस में आपको लॉस नहीं बुक करना। ऐसा नहीं है कि मुझे पता नहीं है कि लॉस करना चाहिए बुक की नहीं करना चाहिए, बट इस स्ट्रेटेजी में आपको बुक नहीं करना होता लॉस, ठीक है। तो मैं आपको एक बार समराइज कर दूं, मान आपको वन वन परसेंट के फॉल पे आपका प्राइस डालना है जो भी ईटीएफ का चल रहा हो, उस Excel sheet में, और वहाँ पे से क्वांटिटी बाई कर लेना है, जितना क्वांटिटी वो बोल रहा है उतना क्वांटिटी बाई करना है, वन वन परसेंट के फॉल पे। अगर आपके पास कैपिटल कम है, ठीक है, ये हो गया कैपिटल ज़्यादा का बात, क्योंकि ज़्यादा है कैपिटल तो आपको प्रॉफिट भी ज़्यादा दिखेगा। अगर इस तरीके से करोगे तो प्रॉफिट और ज़्यादा दिखेगा, तो ठीक है, अगर प्रॉफिट ज़्यादा करना है तो इस तरीके से कर लो। अगर कैपिटल बढ़ा है तो, अगर प्रॉफिट आपके पास कैपिटल कम है तो कैपिटल कम है तो तीन तीन परसेंट के फॉल पे काम करो। आप तीन परसेंट के फॉल पे काम करोगे, ऐसे देखो ये मौका आपको ज़्यादा मिलेगा, इसमें आपको टाइम मतलब वो बहुत ज़्यादा मिलेगा, अपॉर्चुनिटी, इसमें अपॉर्चुनिटी कम मिलेगा क्योंकि आपको रिस्क भी नहीं चाहिए। तो तीन परसेंट के फॉल पे काम करो, तीन परसेंट गिरती है बाय करो, फिर वहाँ से तीन परसेंट गिरने में कम गिरने में टाइम लगेगा। अगर वहाँ से ऊपर चली जाती है तो प्रॉफिट बुक कर लो, वहाँ से ऊपर चली जाती है प्रॉफिट बुक कर लो, नीचे आ जाती है फिर से अगर तीन परसेंट गिरती है, अब ये आप डिसाइड कर लो, जैसे एक पर आप कोई दो परसेंट भी रख सकता है। अब जैसे क्या हुआ मैं आपको एक बार और बताता हूँ, देखो देखो तीन तरह के, तीन तरह का मैं बता देता हूँ। एक जिसका रिस्क एपेटाइट है लो, ठीक है, एक जिसका रिस्क एपेटाइट है मीडियम, एक जिसका रिस्क एपेटाइट है हाई, ठीक है, ये तीन तरह के लोग हो गए। अब जिसका रिस्क एपेटाइट है लो, ठीक है, वो तीन परसेंट के फॉल पे काम करो, nifty में भी bank nifty में भी, ठीक है। जिसका मीडियम एपेटाइट है, कैपिटल भी मीडियम है, वो दो परसेंट के कैपिटल पे, दो परसेंट के फॉल पे काम करो। जिसका रिस्क एपेटाइट हाई है बिल्कुल, तो वो यार एक परसेंट पे काम करो, ठीक है। अब कैपिटल का भी, कैपिटल का भी बात कर लो, इसके पास लो कैपिटल हो चलेगा, मीडियम कैपिटल हो चलेगा, हाई कैपिटल हो ये तो सही है, ठीक है। तो मैं कौन से कैटेगरी में आता हूँ, देखो मैं यहाँ इस कैटेगरी में आता हूँ, मीडियम के हाई के बीच में कैटेगरी होती है, मैं यहाँ पे आता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, दो दो परसेंट के फॉल पे काम करता हूँ। मैं आपको बता देता हूँ, मैं अभी स्टूडेंट हूँ, मेरा कोई जॉब वगैरह नहीं है अभी, मैं M B A first year में हूँ, मैंने बताया है काफ़ी बार वीडियो में। तो मैं मीडियम कैपिटल है मेरे पास और मेरे पास रिस्क एपेटाइट भी मेरा मीडियम है, क्योंकि मेरा काम मेन ट्रेडिंग है, ठीक है, मैं ट्रेड भी करता हूँ मार्केट में। लेकिन आपको क्या साइड इनकम कुछ चाहिए, क्यों चाहिए? देखो यार साइड इनकम सबको चाहिए होता है। मुकेश अंबानी है, इतने बड़े हैं, इन लोग भी बिजनेस डाइवर्सिफाई करने के लिए हर सेक्टर में चले गए हैं। अदानी हो गया, हर सेक्टर में चला गया है, ठीक है। कभी कभी आप देखोगे पेट्रोलियम में उतना प्रॉफिट नहीं आता अंबानी को, तो काफ़ी जियो काफ़ी अच्छा कर रहा है। तो आपको डाइवर्सिफाई करना चाहिए अपना सोर्स ऑफ इनकम। मान लो कभी ट्रेडिंग आप नहीं कर पाए तो ये स्ट्रेटेजी काम कर जाएगी। मैं आपको बताता हूँ कि मैंने दो बार ट्रेड कहाँ डिप्लॉय किया। मैंने बताया था ना कि आपको कि मैंने ये स्ट्रेटजी से दो बार प्रॉफिट बुकिंग की है इस मंथ में, अप्रैल मंथ में। तो मैंने कहाँ किया मैं आपको वो बता देता हूँ। तो देखो मैंने एक बार किया है bank nifty में, ठीक है, एक बार किया है bank nifty में। चलो ट्रेडिंग व्यू में देख लेते हैं।
एक बार किया है मैंने bank nifty में और एक बार किया है मैंने nifty आईटी में। अब nifty आईटी क्या है, देखो nifty आईटी क्या है, nifty आईटी है आपका आईटी, आईटी की जो कंपनीज है उनका इंडेक्स है nifty आईटी, ठीक है। इसका भी ईटीएफ्स आता है, इसमें भी वॉल्यूम अच्छा है। वॉल्यूम आप सुनोगे तो आपको बिलीव नहीं होगा, लेकिन वॉल्यूम इसका रहता है सत्रह लाख, अठारह लाख, उन्नीस लाख, कुछ कुछ स्टॉक्स में भी इतना नहीं रहता, इतना वॉल्यूम रहता है nifty आईटी में। तो देखो nifty आईटी में मैंने प्रॉफिट बुकिंग कर लिया, कहाँ कैसे बुक किया, देखो बाइंग मेरा यहाँ था, मैंने बताया था ना आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस थोड़ा सा ड्रॉ करना सीखो। यहाँ पे जब ये रिट्रेसमेंट के लिए आया ना तो मैंने यहाँ पे बाई किया, ठीक है, इस वाले एरिया में मैंने बाई किया। अब नीचे जाती तो अब ऊपर निकल गई, क्यों? क्योंकि सपोर्ट एरिया था और इंडेक्स ज़्यादा फॉल नहीं कर सकती, आप समझ रहे हो। ये टीसीएस नहीं है, ऐसे टीसीएस भी बहुत बड़ी कंपनी है, बस ये टीसीएस और इन्फोसिस नहीं है, ये है इंडेक्स। तो इंडेक्स ज़्यादा दिन तक फॉल नहीं कर सकती और फॉल करेगी तो सेफली गिरती है, बहुत ज़्यादा ऐसा पाँच पाँच दस परसेंट नहीं गिरती इंडेक्स, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैंने एक बार बाइंग की, अब गिरती यहाँ से तो मैं और बाई करता, लेकिन यहाँ से ये ऊपर चली गई तो मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लिया। अब मैं क्या वेट कर रहा हूँ, ये थोड़ा सा रिट्रेसमेंट करे यहाँ पे। अब मैं ये चाह रहा हूँ ये थोड़ा सा रिट्रेसमेंट और करे, कितना रिट्रेसमेंट करे, फिर से मैं ये ट्रेड इनिशिएट करूँगा। यहाँ तक एक बार रिट्रेसमेंट और करे यहाँ पर। अब यहाँ पे आती है ये मार्केट घूम के, तो मैं यहाँ पे एक बार और ट्रेड इनिशिएट करूँगा, फिर इसको भी प्रॉफिट बुक करेंगे, ठीक है। तो मैं आपको बता दूँ nifty आईटी में मैंने एक बार किया और एक बार मैंने किया है bank nifty में। bank nifty में कहाँ पे, bank nifty में मैंने काफ़ी नीचे लेवल पे किया था, लेकिन अब bank nifty बहुत ऊपर चली गई। मुझे अब देखो पता नहीं होता आपको कि कहाँ से कहाँ मार्केट निकलेगी, लेकिन मैंने इस लेवल पे किया था bank nifty में, यहाँ के आसपास। bank nifty में मैंने यहाँ के आसपास किया था और मैंने जहाँ ज़्यादा नहीं यहाँ पे निकल गया था, मैं इस दिन यहाँ पे निकल गया था। मेरा प्रॉफिट था थ्री पॉइंट ज़ीरो टू के आसपास, ठीक है, थ्री पॉइंट ज़ीरो टू के आसपास था, मैं बता दूँ थ्री, चलो यहाँ पे मान लो, हाँ यहाँ के आसपास मैंने एग्जिट कर दिया था, ठीक है। आप डेट देख सकते हो, ये एक अप्रैल के आसपास, एक दो अप्रैल के आसपास था, ठीक है। देखो मैं आपको दिखा दूँ, देखो मैंने बाई किया था यहाँ पे और एक दो अप्रैल के पास आसपास मैंने प्रॉफिट बुकिंग किया है। एक अप्रैल कहाँ पे, देखो इकतीस मार्च हो गया, यहाँ पे तीन अप्रैल था, मतलब मैंने इकतीस मार्च को प्रॉफिट बुकिंग कर ली थी, क्योंकि उसके बाद मार्केट क्लोज था, मैं ट्रैवल कर रहा था उस दिन, मेरे को याद है मैं ट्रैवल कर रहा था उस दिन, और इस दिन मैंने प्रॉफिट बुकिंग की थी और उसके बाद मार्केट ऊपर निकल गई, काफ़ी ऊपर निकली, आप देख सकते हो, ठीक है, मार्केट काफ़ी ऊपर निकली, लेकिन आपको पता नहीं होता कि मार्केट ऊपर निकलने वाली है नीचे निकलने वाली है, इसलिए आप अपना प्रॉफिट बुक करके चलो और बाद में रिग्रेट मत करो कि यार ये छूट गया मेरा, वो छूट गया, जाने दो, जो छूट गया वो छूट गया। तो यही है, इस तरह से मैंने एक बार nifty में किया, मैंने बता दिया कि एक बार मैंने nifty में किया और एक बार मैंने bank nifty में किया, सॉरी एक बार मैंने nifty आईटी में किया, एक बार मैंने nifty आईटी में किया और एक बार मैंने बैंक में किया, ठीक है। ये दो, इन दो इंडेक्स में मैंने ट्रेडिंग की और एक तरह से स्विंग ट्रेडिंग ही कह लो, और दोनों में मैं, मैंने प्रॉफिट बुक करके निकल गया। अब अब लॉस क्यों नहीं बुक किया यार? तो लॉस होगा तुम ना, मैंने क्या आपको बोला, लॉस इसमें नहीं होता है, ठीक है, लॉस इसमें नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि आप इंडेक्स में क्यों लॉस बुक करोगे? आप एक तो स्ट्रेटेजी के स्ट्रेटेजी को फॉलो करके बाई कर रहे हो, क्यों? क्योंकि एक परसेंट के फॉल पे, दो परसेंट के फॉल पे, तीन परसेंट के फॉल पे, इस फॉल के बेसिस में बाई कर रहे हो। और मल्टीप्लायर भी आपके साथ है। क्या है मल्टीप्लायर? मल्टीप्लायर मतलब आपको ये ज़्यादा क्वांटिटी खरीदने का बोलेगा अगर मार्केट फॉल कर रही है तो, तो आपका एवरेज प्राइस काफ़ी नीचे है, तो एवरेज प्राइस काफ़ी नीचे है तो आप ऊपर जैसे इंडेक्स निकलेगी वहाँ पे प्रॉफिट बुक करो। लॉस बुक करने का कोई सीन ही नहीं है इस चीज़ में। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे होते हो इंट्राडे तो आपको लॉस बुक करना पड़ेगा, ठीक है। वहाँ कोई वो नहीं है कि नहीं एवरेज कर ले ये कर ले, बट इस स्ट्रैटेजी में कोई लॉस नहीं है, इस स्ट्रैटेजी में कोई लॉस नहीं है, ठीक है। अब ये है किसके लिए? अब देखो जो बिगिनर है मार्केट में, ठीक है, जो मार्केट में बिगिनर है ये उन लोग के लिए है, वो इस चीज़ से स्टार्ट कर सकते हैं। अब जो ट्रेडिंग करते हैं, ये जैसे मैं ट्रेडिंग करता हूँ तो ये साइड इनकम के लिए काफ़ी अच्छा है, ठीक है। इसमें कोई एक्टिवली अगर करे, देखो मैं फिर से डिप्लॉय करने वाला हूँ ये चीज़, ये स्ट्रेटेजी अब कहाँ डिप्लॉय करने वाला हूँ मैं आपको बताता हूँ। तो जो ट्रेडिंग कर रहा है, जिसको डाइवर्सिफिकेशन के लिए थोड़ा सा साइड इनकम चाहिए, वो भी इस स्ट्रेटेजी को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जो जॉब जॉब करते हैं, ठीक है, जो जॉब में जाते हैं उनके पास टाइम नहीं रहता, वो सुबह निकल जाते हैं शाम में आते हैं, तो वो भी इस स्ट्रैटेजी को यूज़ कर सकते हैं। तो इस स्ट्रैटेजी को यार सब लोग यूज़ कर सकते हैं, समझ रहे हो आप। बिगिनर भी यूज़ कर सकता है, जो ट्रेडिंग करता है एक्टिवली वो भी यूज़ करता है साइड इनकम के लिए, जॉब वाले भी साइड इनकम के लिए इसको यूज़ कर सकते हैं, और बिगिनर इससे सीख सकता है, इसमें भी पैसा बन जाएगा, ठीक है। अब मैं बताता हूँ अब अपॉर्चुनिटी और मार्केट में कहाँ आने वाली है। देखो nifty कहाँ है, देखो nifty अभी यहाँ है। अगर किसी को बाई करना है तो करो, लेकिन देखो टाइम लग सकता है प्रॉफिट बुकिंग में, मतलब अगर आपको प्रॉफिट बुक करना है तो टाइम लग सकता है। क्यों? क्योंकि देखो मार्केट में भी यहाँ से अब यहाँ आ जाए, ठीक है, आपने यहाँ बाई किया फिर यहाँ आ जाए, क्योंकि अभी मार्केट काफ़ी रैली दे चुके हैं, देख रहे हो, फिर यहाँ बाई करोगे, फिर वहाँ से गिरी तो फिर बाई करोगे, तो वहाँ से अगर ऊपर निकली तो आपको प्रॉफिट बुक मिलेगा, ठीक है। तो अभी रैली कर चुकी है मार्केट, अभी मार्केट काफ़ी रैली कर चुकी है, तो अभी कौन से इंडेक्स में अपॉर्चुनिटी बाकी है तो मैं बताता हूँ। देखो कौन से इंडेक्स में अभी अपॉर्चुनिटी बाकी है। nifty, तो nifty भी हाई के आसपास है, ठीक है। bank nifty, bank nifty भी देखो एकदम हाई के आसपास है, देख रहे हो, ये है हाई और ये है इसका हाई, ठीक है। देखो bank nifty भी एकदम हाई के आसपास है। तो फिर कहाँ करेंगे, तो फिर अब देखते हैं हम लोग nifty आईटी, ठीक है, ये देखो nifty आईटी है, nifty आईटी में हम कर सकते हैं और मैं करूँगा भी। एक बार मैंने किया है nifty आईटी में, अभी वापस करूँगा मैं nifty आईटी में। कहाँ पे करूँगा मैंने बताया, यहाँ के आसपास फिर से आएगा ये, तो मैं एक बार इसको बाई करूँगा और बाई करूँगा, फिर इसको होल्ड करूँगा, होल्ड करूँगा। अगर ऊपर निकलती है मार्केट, अगर यहाँ मेरे बाइंग प्राइस के पास ऊपर निकलती है तो, तो मैं प्रॉफिट बुक करूँगा, और अगर नीचे निकलती है तो मैं इसको और बाई करूँगा उसी स्ट्रेटेजी से, ठीक है। एक अपॉर्चुनिटी मैंने बताई आपको। अब देखो एक और nifty जूनियर में स्ट्रेटेजी बनती है। nifty जूनियर मतलब समझते हो आप क्या होता है? nifty देखो nifty फिफ्टी में क्या होता है, nifty फिफ्टी में टॉप की फिफ्टी फिफ्टी कंपनी रहती है। अब nifty नेक्स्ट फिफ्टी में क्या होता है, जो nifty जो इंडिया की टॉप हंड्रेड कंपनीज है वो फिफ्टी कंपनीज तो पहले nifty फिफ्टी में आ गई, जो बाकी की फिफ्टी कंपनीज रही वो nifty नेक्स्ट फिफ्टी होती है, ठीक है, वो nifty नेक्स्ट फिफ्टी होती है। अब देखो nifty nifty नेक्स्ट फिफ्टी में क्या क्या होती है, तो अब यहाँ पे लिखो nifty नेक्स्ट फिफ्टी कॉन्स्टिट्यूएंट्स, चलो कंपनीज लिख लो, देखो आपको पता चलेगा कौन कौन सी कंपनी है nifty नेक्स्ट फिफ्टी में। देखो एवेन्यू सुपरमार्ट्स कंपनी बस देखो आप, कंपनी बस देखो, Avenue Supermarts, Adani enterprise, Adani green, L T I, Siemens, Pidilite, Adani transmission, देख रहे हो आप कंपनी देख रहे हो कौन कौन सी कंपनी है, डी एल एफ, और भी देखो और कंपनीज है। तो ये इंडिया की टॉप फिफ्टी तो नहीं कहेंगे, लेकिन नेक्स्ट फिफ्टी टॉप कंपनीज है, ठीक है। कंपनी देखो आप, वेदांता, गोदरेज कंज्यूमर देख रहे हो, गोदरेज कंज्यूमर अभी, डाबर, इंटरग्लोब, अंबुजा, हेवेल्स, तो देख रहे हो सारी कंपनीज वैसी ही हैं। तो अब आप क्या कर रहे हो, अब इसमें थोड़ा सा रिस्क बढ़ जाता है। क्यों रिस्क बढ़ जाता है? क्योंकि ये टॉप की टॉप की फिफ्टी कंपनीज नहीं है, ये थोड़ी सी वोलाटाइल रहेंगी कि क्योंकि इसका मार्केट कैप थोड़ा सा कम है, तो ये थोड़ी सी वोलाटाइल रहेंगी, लेकिन वही है हम लोग को वोलाटिलिटी चाहिए, ठीक है। देख रहे हो companies Berger Paints, Bosch, United Spirits, Punjab National Bank, Torrent Pharma, इस तरह की कंपनी रहती है नेक्स्ट nifty फिफ्टी में। अब आ जाओ ट्रेडिंग व्यू में आ जाओ वापस। अब देखो ये भी काफ़ी भाग चुका है, ठीक है, ये भी काफ़ी भाग चुका है, बट ये अगर देखो अभी मार्केट में एक करेक्शन बाकी है, क्योंकि मार्केट इतना ऊपर निकली है तो ऐसा नहीं कि अब यहाँ से निकलती चली जाएगी, ठीक है ना। आप यहाँ पे भी चाहो, देखो मैं बोल रहा हूँ ना रेजिस्टेंस है, लेकिन यहाँ पे भी आप चाहो तो बाई कर सकते हो। मैंने क्या बोला कि इस स्ट्रेटजी में लॉस नहीं है, बट यहाँ पे कौन बाई करे, यहाँ पे कौन बाई करे यार। देखो एक तो रेजिस्टेंस है पहले, ठीक है, एक तो रेजिस्टेंस है पहले, लेकिन यहाँ पे अगर किसी को बाई करना है तो वही बाई करे जिसके पास कैपिटल ज़्यादा है, ताकि वो मार्केट यहाँ तक, देखो ऐसा नहीं मैं बोल रहा कि यहाँ से ऊपर नहीं जाएगी, ऊपर भी जा सकती है, लेकिन रेजिस्टेंस से बाई कर, रेजिस्टेंस पे बाई करना थोड़ा रिस्की है, तो करे वही जिसके पास कैपिटल ज़्यादा है। अगर कैपिटल कम है तो थोड़ा सा रिट्रेसमेंट का वेट करो, ठीक है, कैपिटल कम है थोड़ा सा रिट्रेसमेंट का वेट करो। अगर मार्केट इस लेवल पे आती है तो बाइंग इनिशिएट कर सकते हो। मैं करूँगा यहाँ पे बाइंग इनिशिएट, ठीक है। तो मैंने कौन कौन सा इंडेक्स आपको बोला, एक बार समराइज़ कर दूँ फटाफट, अब वीडियो जल्दी बंद करते हैं, बहुत लंबा हो रहा है। मैं आपको समराइज़ कर दूँ। देखो nifty का मैंने आपको बोला, bank nifty का मैंने आपको बोला, nifty आईटी का मैंने आपको बोला, nifty नेक्स्ट फिफ्टी का मैंने आपको बोला, ठीक है। इसकी Excel sheet, इसकी Excel sheet आपको मैंने दे दी, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक चेक करो, मैंने आपको दे दी। इसकी Excel sheet, इसकी Excel sheet आप जब कमेंट सेक्शन में कमेंट करोगे, देखो हर चीज़ मैं फ्री में तो दे ही दूंगा, चलो ठीक है नहीं चाहिए मुझे कुछ, बट आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना पड़ेगा कि आप इसके लिए इंटरेस्टेड हो। तो आपको ये दोनों शीट के लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट करना पड़ेगा कि I want that other sheet also. आपको आईटी का शीट चाहिए और जूनियर nifty जूनियर का भी शीट चाहिए, ठीक है, क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ देखो अभी मार्केट में इसी में है। अब मैंने इसी दोनों का शीट क्यों दिया, nifty का और bank nifty का, क्योंकि देखो ये इंडेक्स बहुत फेमस इंडेक्स है, ठीक है ना, nifty bank nifty को सब जानता है, तो ट्रैक भी बहुत लोग करते हैं, तो ये इसका शीट मैंने आपको दिया। लेकिन अपॉर्चुनिटी अभी कहाँ मिलेगी, अभी आपको nifty आईटी और nifty जूनियर दोनों में भी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेगी, क्योंकि मैंने आपको चार्ट पे एक्सप्लेन किया है कि nifty आईटी अभी टूटी हुई है, यहाँ से नीचे में भी रिट्रेस करें तो हम लोग अपॉर्चुनिटी देखेंगे, और nifty जूनियर में भी यहाँ पे अगर नीचे आई तो हम लोग अपॉर्चुनिटी देखेंगे। अब देखो इसका इंडेक्स कहाँ है, मतलब ये तो इंडेक्स हो गया, अब इसका ईटीएफ शीट कहाँ पे है, कैसा होता है इसका ईटीएफ शीट। देखो ये तो मैंने आपको, ये आप मैं आपको दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा link, bank nifty nifty fifty, यहाँ पे आप टाइप करोगे अपना एलटीपी चार्ट पे देख के तो आपको पता चल जाएगा कि ठीक है ये बाइंग करना है इतना यूनिट। अब आ जाओ, अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे आपको आई टी बीस की शीट आई, ये है आपकी आई टी बीस की शीट। यहाँ पे आपको डालना है I T, I T बीस का क्या रेट चल रहा है, आई टी बीस देखो मैं आपको दिखा दूँ एक बार, देखो ये है आई टी बीस, देख रहे, देख रहे हो, ये है आई टी, एक मिनट ब्लैक से हो गया, ये है, अरे ये है आई टी बीस निपॉन इंडिया ई टी एफ twenty eight point eight eight चल रहा है, ठीक है, twenty eight point eight eight चल रहा है। यहाँ पे डालो ट्वेंटी एट पॉइंट एट एट, आपको बता देगा क्वांटिटी कितना खरीदना है, ट्वेंटी एट पॉइंट एट एट, ठीक है। देखो बता दिया, एक लॉट, इसका लॉट सस्ता पड़ता है। क्या सस्ता पड़ता है, देखो एक लॉट इसमें आप एट्टी फाइव हंड्रेड में ही बाई कर सकते हो, टू नाइन्टी सिक्स यूनिट बाई करना है, एक लॉट एट्टी, एट्टी फाइव का, एट्टी फाइव हंड्रेड का एक लॉट, तो एक लॉट एट्टी फाइव का है, तो मैं इसमें हमेशा दो लॉट बाई करता हूँ, ठीक है, मैं हमेशा दो लॉट बाई करता हूँ क्योंकि कैपिटल थोड़ा ज़्यादा है मेरे पास, तो एट्टी फाइव हंड्रेड में कोई ज़्यादा प्रॉफिट दिखता नहीं, तो दो लॉट में आपको प्रॉफिट दिखता है, ठीक है ना। दो लॉट में आप दो दो लॉट के तरीके से बाई करो तो आपको प्रॉफिट दिखेगा। ये हो गया आई टी बीस का। अब मैं आपको दिखा दूँ एक बार जूनियर बीस का, ठीक है।
ये हो गया मेरा जूनियर बीस, ठीक है। देखो ये होता है जूनियर बीस। जूनियर बीस का कैसे देखोगे, यहाँ पे लिख दो, बस यहीं पे आके लिख दो जूनियर बीस। जूनियर बीस क्या हो गया, nifty next fifty, junior nifty fifty देखो आ गया, ये इसका इंडेक्स का प्राइस आ गया। यहाँ पे लिख दो ईटीएफ, तो अरे जूनियर बीस लिखोगे ना जी, जूनियर काफ़ी कंपनीज का अलग अलग ईटीएफ होता है, बट जूनियर बीस फेमस है। जो मैं आपको नाम बोल रहा हूँ आप बीस वाले में ही फोकस करना क्योंकि वॉल्यूम ज़्यादा रहता है। देखो इसका, अरे यार कलर देखो 418 चल रहा है इसका प्राइस, देख रहे हो आप, एक दिन में 1.2% मिला है, 1.28% मिला है आपको एक दिन में। तो इसका क्या है नाम देख लो, ये है जूनियर बीस 418। अब इसके Excel sheet में जाके लिखोगे 418 जूनियर बीस है ये 418। देखो ये अभी टॉप से 13% नीचे है, 54,000 के इन्वेस्टमेंट मांग रहा है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। ये दोनों शीट अभी मैं आपको नहीं दूंगा क्योंकि कमेंट करोगे मुझे भी तो पता चले कि आप लोग इंटरेस्टेड हो कि नहीं हो, क्योंकि फ्री में हर चीज़ देना का कोई फ़ायदा नहीं अगर कोई सामने वाला वैल्यू ही नहीं कर रहा हो तो, ठीक है। तो वही मैं आपको बोल रहा हूँ, मैं आपको दो शीट अभी दे दूंगा, मैं आपको अभी दो शीट दे दूंगा। कौन कौन सी शीट दे दूंगा, nifty वाली शीट दे दूंगा और bank nifty वाली शीट दे दूंगा, ठीक है। दो शीट दे दूंगा आपको। तो यही था गाइस आज का वीडियो। आप बताना कि वीडियो कैसा था। मैंने काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है। मैंने आपको पहले ईटीएफ और म्यूचुअल फंड में डिफरेंस बताया, फिर मैंने आपको चार्ट पे समझाया कि किस तरीके से मूवमेंट करता है और इंडेक्स फंड में क्या डिफरेंस आता है। इंडेक्स फंड आपका या म्यूचुअल फंड आपका डे एंड का क्लोजिंग प्राइस लेता है और ईटीएफ में आप उसको मूवमेंट को कैप्चर कर सकते हो क्योंकि स्टॉक के जैसा ट्रेड होता है, ठीक है। फिर मैंने आपको ईटीएफ्स के बारे में बताया, डिफरेंट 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 ईटीएफ्स कौन कौन सा होता है, कौन कौन से सेक्टर का होता है। फिर मैं, मैंने बोला कि आपको इसमें इंडेक्स फंड पे फोकस करना है। फिर मैंने आपको Excel sheet समझाई, ठीक है। फिर मैंने आपको Excel sheet समझाई, कौन सी Excel sheet समझाई, मैंने आपको nifty और bank nifty की Excel sheet समझाई, ठीक है। देखो bank nifty और nifty की Excel sheet समझाई। इसमें आपको एलटीपी में जानना है ईटीएफ का प्राइस, जो भी ईटीएफ का प्राइस चल रहा हो, ठीक है। यहाँ पे डालोगे, यहाँ पे आपका कितना क्वांटिटी आपको बाई करना है वो आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे nifty में भी एलटीपी डालोगे, आपका इन्वेस्टमेंट अमाउंट और बाइंग यूनिट आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या बताया, वन परसेंट का कैपिटल, अगर वन मतलब वन परसेंट का फॉल पे लेना है, इसके पास कैपिटल हो हाई, ठीक है। टू परसेंट का, टू परसेंट के फॉल पे किसको काम करना है, इसके पास कैपिटल हो मीडियम। थ्री परसेंट के फॉल पे किसके पास किसको काम करना है, इसके पास कैपिटल हो लो, ठीक है। ये मेन समरी था। उसके बाद एक चीज़, buy only on red days, आपको हमेशा रेड डे पे ही बाई करना है, ग्रीन डे पे बाई नहीं करना, ठीक है। रूल को फॉलो करो, ईजिली काम करेगा। मेरे लिए काम किया है तो आपके लिए भी काम करेगा। मैंने आपको Excel sheet दे दिया तो, और ये Excel sheet आपको कहीं नहीं मिला क्योंकि मैंने खुद बनाया तो कहीं कैसे मिल जाएगा, ठीक है। हेल्प मैंने लिया है ऑनलाइन, बट मैंने बनाया ये खुद है। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।
Thank you and apply करना स्ट्रैटेजी और बताना कमेंट सेक्शन में कि कैसा है। अगर आपको nifty आईटी और जूनियर बीस का चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करना कि we want those ETF sheet, Excel sheet, तो मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको, ठीक है। Thank you.